हजारी बाग के बोचो गाउं की एक युवती का अपती चनक फोटो वाइरल होने और पुलिस द्वारा इस मामले में कारवाई नहीं किये जाने की तहकिकात विशेश चार्ज टीम S.I.T. करेगी इस आशे की जानकारी पुलिस अधिक्षक कार्थिक S.N. पत्रकार वारता के दोरान कहीं उन्होंने कहा कि S.I.T. युवती द्वारा थाना में शिकायत किये जाने के बाद भी पुलिस द्वारा कारवाई नहीं किये जाने के आरोप की भी जाज की जाएगी उन्होंने यह भी कहा कि इस S.I.T. का नेत्रित्व सदर अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी कमल किशोर को सौपा गया है टीम में अंचल निरक्षत दिरेंद्र कुमार मिश्रा, साइबर सल के प्रसिक्षु S.I. अलिशा कुमारी एवं विक्रम कुमार को भी शामिल किया गया है पीड़त युवती अब स्वर गिये के द्वारा लिखे गई सूसाइड नोट की भी जाज की जाएगी S.P. कार्तिक S. ने उप्रोक्त मामले में प्रात्मिक अभियुक सनिकुमार को गिरफतार कर उससे पूष्टाज किये जाने की बात भी कही यह भी बताया गया कि इसी मामले के दो आरोपियों मंजीद एवं रंजीत को गिरफतार कर जेल भेजा जा चुका है ग्यात हो कि यूवति का जीमेल, फेस्बुक वा इंस्टेग्राम अकाउंट को हैट कर अपत्ति चनक फोटो वाइरल किया गया था इस घटना से छुट यूवति ने 18 अक्टुबर की राद फासी लगा कर आत्महत्या कर ली थी इस घटना से आहत यूवति के परिजनों ने लिखे तावीदन दे कर मुफसिल थाना में प्रात्मिकी दर्च कराया है जिसमें दो प्रात्मिक अभ्यूक एवं दो को अप्रात्मिक अभ्यूक बनाये गया है इस पर्टिकलर गटना में अभी तक दो नेम्ड अक्यूस्ट और एक अनेम्ड अक्यूस्ट अरेस्टेड है और इस पूरे गटना करम को डीटेल जांच करने के लिए एक स्पेशल इन्वेस्टिकेशन टीम का गटन हुआ है सवाल उटी थी और उसको भी हम लोग जांच कर रहे है अलग से और जांच अपर भी अगर किसी पर दोशी पाया गए तो उन पर भी आक्शन लिया है लाइच आरकन ब्रेकिंग और A&B News के लिए ब्यूरो की रिपोर्ट टीमनाव भाई जो भी बोल लग तगड़ा है अपने जसी का जसी यार एक एक बैट्समेन को समझ के आउट किया है यह लख नहीं मेहनत है देख नाराज हो गया जसी फोन में घुज गया अपने यहां भी परफॉर्म कर रहा हूं इसे कमिशन बच जाता है अरे यार जसी मुझे ही बताना अरे ठंड रख डिरेक्ट प्लान में सोच समझ कर इन्वेस्ट कर तो ही फाइदा है सही है पुप तेरी इतना वारिंग बैग योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पड़ें यह सिस्टम है भाईयों और बेनों जैसे चेन होती है यह एक चेन मंडी प्रोक्यॉर्मन्ट का सिस्टम यह एक चेन इस चेन को आपने कहीं भी तोड़ दिया तो पूरी की पूरी चेन खत्म हो जाएगी और आज एगर किसान जिन्दा है तो यह जो धाचा है जो चेन है इसके कारण जिन्दा है यह चेन किसने बनाई कॉंग्रेस पार्टी ने बनाई और मैं यह भी कहता हूँ कि चेन में कमी है मैं ये नि कह रहा हूँ कि चेन बिल्कुल ठीक है बहुत बढ़ी है नहीं कमी है मंडियों में कमी है कम मंडियों है infrastructure में कमी है और silos होने चाहिए सरके अच्छी होनी चाहिए बिल्कुल होना चाहिए तो पर नरेन्श मोदी जी को तो सिस्टम को और बेतर करना चाहिए आपको लगता है कि किसान माल नहीं बेच पा रहा है तो सो को बजाए हजार हजार मंडी कर दीजिए उसके गांके बिल्कु पास मंडी लगा दीजिए किर दो कोश सुनि हा साषर लगता है अच्छ कि झाल सकता है तो सुनि दो में को घडिए जदी लगता है